फर्रुखाबाद की क्रांति में और भी अनेकों क्रांतिकारियों का योगदान रहा है। उनका जिक्र हम आगे करते रहेंगे। लेकिन कुछ लोग हैं जिन्होंने फर्रुखाबाद के विकास के लिए काफी काम किया था। अगले कुछ अंकों में हम बंगश नवाब के तहत आर्थिक विकास की बात करेंगे। उनमें से एक थे नवाब हकीम मेहंदी अली खान जो कश्मीरी थे। अठारहवीं शताब्दी की शुरुआत में दिल्ली आए और सूफी नेताओं के एक कबीले में शामिल हो गए। यहाँ नए नए व्यापारियों से मिले। मेहंदी के पिता आसफुद्दौला के समय दिल्ली से फैजाबाद आए। उनकी मृत्यु के बाद मेहंदी लखनऊ के प्रसिद्ध लोगों के खानपान के लिए एक प्रसिद्ध चिकित्सक के रूप में उभरे। उसने राजस्व संग्रहकर्ता के रूप में अनुबंध शुरू करने के लिए पर्याप्त धन बचाया। हकीम मेहंदी अली खान नवाब सादत अली खान के वित्त मंत्री रहे। वह राजा गाजीउद्दीन हैदर के शासन के दौरान अवध के प्रधानमंत्री बने। ये अवध के पहले नवाब बुरहानुल मुल्क के वंशज थे। इस परिवार की जड़ें शिया इमाम मूसी ये काजिम से मिलती हैं। नवाब सादात अली खान के साथ रहते पहले मोहम्मदी और फिर खैराबाद, बहराइच और गोंडा सहित अन्य जिलों में अपनी पैंट जमाई। 1819 में उनका गाजियाउद्दीन हैदर के प्रधानमंत्री आगा मीर से मतभेद हो गया। आगा मीर ने उन्हें राजधानी से खैराबाद जाने का आदेश दिया। वह विश्वासघात के डर से पड़ोसी ब्रिटिश फर्रुखाबाद में जमीन खरीद कर सीमा पार आठ लाख भेजकर खैराबाद चला गया। अगर उसने सही समय यह निर्णय न लिया होता तो उसे अपनी गिरफ्तारी का डर था। फर्रुखाबाद में नील के बाजार में शीघ्र लाभ की संभावना ने उसे आकर्षित किया। जॉर्ज मस जिनकी 1810 में अलीगढ़ में एक या दो नील कारखाने थे। 1826 तक मस एंड कंपनी ने अपनी सामान्य व्यापारिक गतिविधियां मेरठ, आगरा, मुरादाबाद, फर्रुखाबाद, बरेली और इटावा जिलों तक बढ़ा दी थी। फर्म की संपत्ति का कुल मूल्य लगभग एक करोड़ रुपये आंका गया था। 1820 में हकीम मेहंदी अली खान ने विलियम मॉर्टन के साथ नील के कारोबार में एक साझेदारी बनाई। मॉर्टन ने शायद हकीम मेहंदी के साथ साधन जुटाने के रूप में पार्टनरशिप की थी। मेहंदी अली खान ने 300 श्रमिकों को रोजगार देने वाली एक शॉल फैक्ट्री भी स्थापित की, जिसके लिए वो कश्मीर से ऊन लाता। इस कश्मीरी परिवार की तीन पीढ़ियों ने सूफी नेता से चिकित्सक से कृषि पूंजीपति से कपड़ा उद्योगपति तक का परिवर्तन देखा। लेकिन नवाब ने अपने पारंपरिक मूल्य बरकरार रखे। शिया उलेमाओं के प्रति लिए उसने सम्मान बनाए रखा। फर्रुखाबाद में एक सामूहिक प्रार्थना मस्जिद का निर्माण किया। फतेहगढ़ के राजपूत रेजिमेंट सेंटर में उसका निवास था। असल में नवाबी फर्रुखाबाद के विकास में हकीम मेहंदी अली खान का बहुत बड़ा योगदान रहा है। फर्रुखाबाद में कई ब्रिजों व सड़कों का निर्माण कार्य भी nawab mehndi ali khan ने कराया था। उनमें प्रमुख था खुदागंज का हैंगिंग ब्रिज, जिसका एक खंबा आज भी काली नदी में खड़ा है। असल में हकीम मेहंदी अली खान का जिक्र करना जरूरी था। अवध में नवाबों को जब भी फाइनेंस की जरूरत होती हकीम ही उनके काम आता।
उसके फाइनेंस के मुख्य सोर्स नवाब भोपाल आदि अनेकों नवाब थे। अपने अगले अंक में आगे हम आर्थिक विकास पर ही बात करेंगे।